कच्चे यालू में इन चीज़ों को मिलाकर अपने चहरे के उपर लगाने के फाइदे जानकर आप हैरान रहा जाओगे अगर चहरे के उपर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं काले निशान है, काला पन है या डार्क पैचीज है सनочно-बर्न हो गया है, या погmentation है, अगर आप इसका regular इस्तेमाल करोगे तो आप नोट करोगे कि आपकी ये दाग धब्बे sitov at और आप की स्किन ब्राइट हो रही है record और इसके साथ सदे हमारे नमस्ते जी आप सभी का आपके अपने चैनल ब्यूटी विद नेचर बाई सुनीता सैनी में बहुत बहुत स्वागत है कैसे वाप सब मैं उमीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे तो इस रेमेडि को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए इसका स्टार इंग्रीडियंट कच्चा आलू को आपने अच्छ तरीके से धो कर उसको कदुकश कर लेना है मैंने कदुकश कर रखा है अब हमें इसका रस चाहिए एक चम्मच के करिव आलू का रस हमने कितना ले एक चम्मच के करीब आलू का रस चाहिए यह जो है इसको हम फेंकेंगे नहीं इसका मैं आपको एक फेस बैक बनाना बताऊंगी आप इसका इस्तेमाल फेस बैक में कर सकते हो ठीक है जी कच्चे आलू के रस में ब्लीच प्रोपरिटीज होती है अपने इसी गुण की वज़ा जिसे हमारी स्किन टोन को लाइट करता है चहरे के दाखधबब को लाइट करता है पिग्मेंटेशन और फेट शाउट करता है ठीक है जी अब मैं इसमें एड कर रही हूं कुछ बूंदे निम्बू के रस की फ्रण यहां पर निम्बू का रस वही लोग एड़ करेंगे जि हमारे चहरे के दाखधब्यों को भी ठीक करने में हमारी हेल्प करता है और इसके अंदर एंटी एजिंग के गुण भी है क्योंकि इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है ठीक है जी अब मैं इसमें एड करूंगी आधा चमच के करीब कच्छा दूद कच्छा दूद हमारी सकिन को मौश्चराइज करता है हमारी सकिन को मतलब इतना सोफ्ट बना देता प्लमपी हो जाती है इसको लगाने के बाद हमारी सकिन ठीक है जी अब मैं इसमें एड करूंगी आधा चमच के करीब हनी फ्रेंट्स हनी भी हमारी सिकिन को हाइडरेट करता है, मॉस्चराइज करता है गर्मियों में अगर हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारी सिकिन के ऊपर एक्ने मुहासो को आने से रोकता है क्योंकि इसके अंदर एंटी-bacterial properties होती है यह हमारे स्किन को नेच्रल तरीके से मॉस्चेराइज भी करता है अब मैं इसमें एड़ करूंगी एक चमच के करीब प्लांट वाली एलोवीरा जेल अगर आपके पास प्लांट वाली है तो आप प्लांट वाली एलोवीरा जेल का इस्तमार करने से पहले उसकी लीव को निकाल कर तोड़ कर दो घंटे के लिए पहले रख लीजिए ताकि उसमें से जो जेलो कलर का विशैला पदार्थ है वो निकल जाए और हमारी एलोवीरा जेल हमारी स्किन को कोई नुकसान ना पहुंचाए कई लोग बोलते हैं हमारी स्किन के उपर एलोवीरा लगाने से इचिंग होने लगी उसका रीजन भी यही होता है हम एलोवीरा जेल को तोड़के तुरांत अपने फेस के उपर अगर लगा लेते हैं तो हमारे चहरे के उपर इचिंग होने लग जाती है रेडेनस आने लग जाती है या दाने निकलने लग जाते हैं ठीक है जिए अब लास्ट में मैं इसमें एड़ कर रही हूँ छुटकी भर हल्दी फ्रेंट ये कस्तूरी हल्दी है मैं इसे भी चुटकी भर ले रही हूँ ज्यादा नहीं लूँगी अगर हम अपने face pack में हल्दी को जड़ा डाल लेते हैं तो ये face को wash करने के बाद face के उपर stain छोड़ जाती है और हमारी skin dull दिखाई देने लग जाती है हम face pack लगा रहे हैं अपनी skin को खूब सूरत बनाने के लिए इसको लगाने के बाद चहरा बिल्कूल बेजान सा दिखाई देने लग जाता जैसे कि आप बिमार होते हो इसलिए आपने हल्दी की मातरा का पूरा ध्यान रखना है देखिए friends face pack बिल्कूल ready है face pack लगाने से पहले make sure कि आपका face बिल्कूल साफ होना चाहिए face के ऊपर किसी भी तरह की कोई धूल मिटी या make up नहीं लगा होना चाहिए मैंने अपने face को साफ करने के लिए कच्चा दूद लिया है अगर friends आपको कच्चा दूद सूट करता है और आपकी skin dry है तो आप कच्चे दूद से ही अपने face को साफ किया किजिए और result देख सकते हो friends कहने की बात नहीं है आप 2-4 दिन करके देखिए आपको अपने skin के अंदर visible change दिखाई देगा आप अपने skin को खुद देखोगे कि आपकी skin के अंदर change आ रहा है पेस हो गया है साफ अगर face के ऊपर makeup लगा था या बाहर से आये थे आप तो आप ऐसे face को साफ करने के बाद पानी से भी अपने face को साफ जरूर करना मैं नहीं कर दी क्योंकि मेरे face के ऊपर कुछ भी नहीं लगा था आपने इस से अपने face के ऊपर दो मिनट मसाज करनी है मसाज बहुत light हैंड से करनी है फ्रेंट ये इतना lightweight face pack बनकर त्यार होता है इसको लगाने के बाद आप अपना घर का काम भी कर सकते हो आपको यह नहीं कि इसको लगाने के बाद लेटना ही लेटना है अगर आप मेरे regular viewer हो तो आप यह जरूर जानते होगे कि मैं आपको अपनी हर वीडियो में बोलती हूँ कि face pack लगाने के बाद लेट जाईए अपने लिए 10 मिनट जरूर निकालिए वह ऐसा इसलिए बोलती हूँ क्योंकि gravity का नेचर है कि वह हर चीज को नीचे की तरफ खीचती है देखिए हमारी स्कीन ओल्रेडी नीचे की तरफ खीच रही है ठीक है इसको तो हम नहीं रोक सकते हमने उसके ओपर face pack लगा दिया हमने उसका weight बढ़ा दिया अब आप खुद देखिए जिस चीज के अंदर weight होगा वह जल्दी खिचेगी नीचे की तरफ इसलिए अगर आप लेट जाओगे तो आपकी skin नीचे की तरफ ना खिचके sides पे जाएगी और आपकी skin लंबे समय तक lift up रहेगी एक काम तो आप यह करो और दूसरा रात को सोते समय अपने face को wash करके कोई ना कोई cream लगा के जरूर सोय कीजिए ताकि आपकी skin रात में जब repair हो तो उसकी speed दोगनी हो जाए ठीक है जी और अपने खाने पीने का भी आपने पूरा धिहान रखना है क्योंकि internal और external दोनों मिलक कर ही हमारी skin के ऊपर glow लाते हैं हमारी skin को चमकाते हैं देखिए friends अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो जल्दी से वीडियो को like कर दीजी आपका एक like आप नहीं जानते मेरे लिए कितना कीमती है मुझे motivation मिलते है कि मैं आप सभी के लिए और अच्छी अच्छी ingredient से allergy है उनकी skin को नुकसान हो सकता है वर्ना करके देखिए हर किसी की skin thank you बोलेगी friends देखिए face pack लग चुका है दो मिनट हो गए थे मुझे मसाज करते हुए 10 मिनट मैं इसको ऐसे ही लगा छोड़ दूँगी फिर मैं आपको साफ करके दिखाती हूं कि इसका result कैसा आता है friends 10 मिनट हो गए मैं आपको साफ करके दिखाती हूं कि आप रिजर्ट देखिए देखिए कि मैं अपनी स्किन को मौस्ट्राइज करने के लिए अपना बनाया मौस्ट्राइजर ले रही हूं आप भी फेस को वोश्ट करने के बाद अपनी स्किन को मौस्ट्राइज जरूर किया कीजिए प्राइज बहुत ही अमेजिंग रिजर्ट आते हैं अगर और ने इस फेस पैक को लगाया तो प्लीस रिव्यू भी जरूर देना कि आपकी स्किन के ऊपर इस फेस पैक ने कैसे रिजर्ट दिखाए हैं ठीक है जी तो आप भी इस प्यारे से खूबसूर से फेस पैक को बनाएं और अपने रिव्यू मेरे साथ जरूर शेयर करें तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बै बै